हाय दोस्तों, camera comparison सीरीज़ के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं दोस्तों sony ZV-E10 को Canon M50 Mark II के साथ। दोस्तों ये जो दोनों ही camera है ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर और budget camera हैं मार्केट में, लेकिन काफ़ी सारे लोग जो है वो कंफ्यूज हैं कि आखिर इन दोनों ही camera में से कौन सा camera बेस्ट होगा और कौन सा camera जो है वो उन्हें लेना चाहिए। दोस्तों अगर आप यहाँ पर मेरे हैंड राइटिंग को थोड़ा सा इग्नोर करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिला कि मैंने एक पेपर में 25 पॉइंट्स लिखे हुए हैं जो कि मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। और ये पॉइंट्स को जानने के बाद दोस्तों आपको मैं यहाँ पे गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आप 100% श्योर हो जाओगे कि कौन सा camera आपको लेना चाहिए। तो जल्दी से दोस्तों यहाँ पे बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए दोस्तों आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस आज के इस ज़माने में आप चाहे कोई भी camera खरीद लो 50,000 के ऊपर, वो दोस्तों camera जो है वो हर एक चीज़ करने के लिए कैपेबल है। आप उससे शॉर्ट मूवीज़ बना सकते हो, यूट्यूब पे कंटेंट बना सकते हो, आप उससे photography कर सकते हो, आप उससे videography भी कर सकते हो। मगर अभी भी काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज है कि आखिर हमारे लिए best camera जो है वो कौन सा होने वाला है। दोस्तों वीडियो के एंड में हम बात करेंगे कि इन दोनों ही जो कैमरास का जो प्राइस है वो क्या है, लेकिन सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर इन दोनों कैमरास में से best camera कौन सा है। ये वीडियो देखने के बाद दोस्तों ऐसा बिल्कुल हो सकता है कि जो sony के फैंस है वो हो सके कि sony का camera परचेज कर लें, और ऐसा भी हो सकता है कि जो लोग यहाँ पे canon के फैंस हैं वो canon वाले कैमरास को परचेज कर लें। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको श्योर करके रहूंगा कि आपको कौन सा camera लेना चाहिए। तो सबसे पहली जो चीज़ है इन दोनों में कैमरास में एक चीज़ जो कॉमन है वो ये है कि ये जो दोनों ही कैमरास हैं ये एक मिररलेस क्रॉप सेंसर कैमरास हैं। दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें सबसे पहले इन दोनों ही कैमरास के रेजोल्यूशन के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको sony का camera देखने को मिलता है इसमें आपको 24.2 मेगापिक्सल्स का जो सेंसर है वो आपको देखने को मिलता है। और वहीं पे दोस्तों जो हमारे पास यहाँ पे canon का M50 Mark II है इसमें भी दोस्तों आपको 24.1 मेगापिक्सल्स का जो सेंसर है वो आपको देखने को मिलता है। ये बात दोस्तों सभी को पता चल गया है कि यहाँ पे मेगापिक्सल से उतना ज़्यादा हमारे camera के ऊपर फर्क नहीं पड़ता है। जो फर्क पड़ता है वो होता है दोस्तों हमारे camera के प्रोसेसिंग के ऊपर कि किस कंपनी ने कितना ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसिंग दे रखा है ताकि हमारी जो फोटो और वीडियो क्वालिटी है वो कितना ज़्यादा बढ़िया आने वाली है। अब यहाँ पे दोस्तों जो हमारा sony का camera है इसमें आपको पावर जूम का ऑप्शन देखने को मिलता है, यानी कि आप अपने camera को लेंस से दोस्तों मैन्युअली जूम नहीं कर पाओगे, मगर आप बटन की मदद से यहाँ पे आप पावर जूम कर सकते हो। तो वहीं पे अगर हम यहाँ पे बात करें Canon M50 Mark II की, तो दोस्तों इसमें आपको मैनुअल जूम देखने को मिलता है और साथ ही साथ दोस्तों इसमें आपको डिजिटल जूम भी आपको देखने को मिल जाता है, जिसकी मदद से यहाँ पे आप बटन को प्रेस करके भी जूम कर सकते हो और अपने हाथों से लेंस को रोटेट करके भी यहाँ पे मैनुअली जूम वगैरह कर पाओगे। दोस्तों यहाँ पे जो sony का ZV-E10 है इसके अंदर दोस्तों आपको व्यू फाइंडर देखने को नहीं मिलता है। वहीं पे दोस्तों हमारे पास यहाँ पे जो Canon M50 Mark II है इसमें आपको व्यू फाइंडर देखने को मिल जाता है, व्यू फाइंडर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है एक फोटोग्राफर या फिर वीडियोग्राफर के लिए। यानी कि दोस्तों आजकल के ज़माने में हर एक camera में एक व्यू फाइंडर तो ज़रूर से होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे हमारे sony की तरफ से इस camera के अंदर हमारे को व्यू फाइंडर देखने को नहीं मिलता है। मुझे पर्सनली दोस्तों यहाँ पे जो canon के अंदर जो यूज़र इंटरफेस देखने को मिलता है ये काफ़ी ज़्यादा क्लीन और बढ़िया देखने को मिलता है। वहीं पे दोस्तों यहाँ पे आपको sony के कैमरास के अंदर उतना ज़्यादा बढ़िया इंटरफेसेस तो देखने को नहीं मिलता है, लेकिन अगर आपको sony का ब्रांड पसंद है तो दोस्तों उसके लिए आप यहाँ पे टेंशन मत लेना, आप कुछ ही दिन में उस camera के साथ यूज टू हो जाओगे, आपको उसका भी जो यूज़र इंटरफेस है वो आपको पसंद आने लगेगा। लेकिन मुझे पर्सनली यहाँ पे जो Canon M50 Mark II या फिर जो भी canon के कैमरा है उसके जो यूज़र इंटरफेस है वो ज़्यादा बढ़िया लगता है। दोस्तों sony ZV-E10 में एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे आपको camera के ऊपर जो स्क्रीन देखने को मिलता है वो आपको टच स्क्रीन होके भी टच स्क्रीन ना के बराबर देखने को मिलता है। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ दोस्तों, जो यहाँ पे sony ZV-E10 है इसके अंदर आप सिर्फ टच स्क्रीन को तभी यूज़ कर पाओगे जब आप किसी चीज़ को फोकस करना चाहो तो, लेकिन अगर वहीं पे आप अगर इसके सेटिंग्स वगैरह चेंज करना चाहते हो तो वो आप टच स्क्रीन की मदद से नहीं कर सकते हो। और अगर आप कोई फोटो या फिर वीडियो को भी आप देखना चाहते हो तो वो भी आप टच स्क्रीन की मदद से नहीं कर सकते हो, जो कि दोस्तों मुझे काफ़ी ज़्यादा बेकार लगा sony के बारे में, क्योंकि इसमें टच स्क्रीन है मगर इसको आप बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते। दोस्तों अगर आप यहाँ पे परचेज करते हो sony का ZV-E10 तो इसके लिए दोस्तों आपको sony की तरफ से काफ़ी सारे जो लेंसेज वगैरह हैं वो आपको अवेलेबल देखने को मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों काफ़ी सारे लोगों को आपने ये कहते हुए ज़रूर से सुना होगा कि Canon M50 Mark II के लिए जो लेंसेज है वो काफ़ी ज़्यादा कम है या फिर उसके लिए नहीं बन रहे हैं। लेकिन दोस्तों इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन ये है कि आपको दोस्तों ज़रूर से एक लेंस एडेप्टर चाहिए होता है। अगर आपके पास लेंस एडेप्टर पड़ा हुआ है तो आपके पास दोस्तों काफ़ी सारे यहाँ पे जो लेंसेज के ऑप्शन है वो आपको देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि अगर आप एक लेंस एडेप्टर को परचेज कर लोगे तो यहाँ पे दोस्तों canon 200D के अंदर जितने भी लेंसेज लगते हैं वो सारे के सारे जो लेंसेज है वो आप अपने M50 Mark II के ऊपर लगा पाओगे। इसका मतलब दोस्तों canon का भी जो लेंस का मार्केट है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। दोस्तों एक camera के अंदर व्यू फाइंडर ना होना एक बड़ी दिक्कत है। अगर आप इसको जानना चाहते हो कि ऐसा मैंने क्यों कह रहा हूँ दोस्तों आप ये वाला जो वीडियो है ये आप जाके चेकआउट कर सकते हो, आपको खुद पता चल जाएगा कि एक जो व्यू फाइंडर है एक camera में अगर नहीं होता है तो उसमें एक सबसे बड़ी दिक्कत क्या आती है। दोस्तों एक बढ़िया photography camera के अंदर एक व्यू फाइंडर काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है और यहाँ पे दोस्तों अगर आपके camera के अंदर व्यू फाइंडर नहीं होता है तो यहाँ पे आपको दिक्कत ये आती है कि आप बढ़िया से अपना जो camera का जो पर्सपेक्टिव है, यानी कि कैसे किस एंगल से आप फोटो को क्लिक कर रहे हो वो आपको ठीक से पता नहीं चल पाता है डिस्प्ले के ऊपर। और साथ ही साथ दोस्तों जो भी आप चेंजेस वगैरह करोगे जैसे कि ISO, ब्राइटनेस वगैरह अगर आप एडजस्ट करोगे दोस्तों धूप के समय में आपको स्क्रीन के ऊपर देखने को नहीं मिलता है, ये एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी दिक्कत है। दोस्तों इस canon के camera के अंदर वो सब कुछ है जो एक क्रिएटर को चाहिए होता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक sony के अंदर एक ऐसा फीचर है जो कि canon M50 Mark II के अंदर नहीं है, और ये दोस्तों मुझे उतना ज़्यादा यूजफुल भी नहीं लगता है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि हो सकता है कि आपको ये चीज़ यूजफुल लग जाए। दोस्तों यहाँ पे दोस्तों क्या कर सकते हो कि जो sony के कैमरास हैं उनमें आप 30 मिनट से ज़्यादा वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो, लेकिन ये जो canon का M50 Mark II है इसमें दोस्तों आप 30 मिनट से ज़्यादा वीडियो को रिकॉर्ड नहीं कर सकते हो, जो कि मुझे पर्सनली कभी भी यूज़ नहीं आया, क्योंकि मैं कभी भी 30 मिनट से ऊपर वीडियो वन शॉट में कभी नहीं रिकॉर्ड करता हूँ, और वैसे भी दोस्तों मुझे 30 मिनट्स वीडियो रिकॉर्ड करने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। Canon M50 Mark II के अंदर एक सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि इसके अंदर आपको 4K का जो ऑप्शन है वो तो आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन इस अगर आप अपने camera को 4K के लिए खरीदना चाहते हो तो इस camera को बिल्कुल भी मत खरीदना, क्योंकि दोस्तों इस camera के अंदर अगर आप 4K में स्विच करते हो तो आपकी जो वीडियो या फिर फोटो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रॉप हो जाती है, और साथ ही साथ दोस्तों उसमें जो फोकस है वो भी उतना ठीक से नहीं होता है। अगर आप इस camera को लेना चाहते हो यानी कि Canon M50 Mark II को लेना चाहते हो दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी जो वीडियो है उसको आप सिर्फ फुल एच डी तक ही रिकॉर्ड कर पाओगे। मतलब अगर आप 4K में स्विच करोगे तो वो काफ़ी ज़्यादा क्रॉप हो जाएगा। अगर आप जानना चाहते हो कि कितना क्रॉप होता है तो आप ये वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो। बाय the way दोस्तों ये जो आप वीडियो देख रहे हो इसको भी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ Canon M50 Mark II में, वो भी किट लेंस के साथ। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि जो sony के अंदर 4K दिया गया है वो आपको काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, क्योंकि sony के अंदर भी दोस्तों यहाँ पे क्रॉप होता है, लेकिन उतना ज़्यादा क्रॉप नहीं होता है जितना आपको Canon M50 Mark II में होता है। इन दोनों ही दोस्तों कैमरास के अंदर आप काफ़ी ज़्यादा बढ़िया वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया फोटोज़ को ले सकते हो, लेकिन आपको सिर्फ अपनी जो वीडियो है उसको आपको फुल एचडी तक ही रखना चाहिए ताकि आपको अच्छे से स्टेबलाइजेशन वगैरह देखने को मिल जाए। दोस्तों इन दोनों ही कैमरास के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया इमेज स्टेबलाइजेशन है वो आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे आप कभी भी अपने जो वीडियो उसको 4K में मत रिकॉर्ड करना अगर आप इन कैमरास को परचेज कर रहे हो तो। Sony ZV-E10 camera के अंदर आपको यहाँ पे जो जूम दिया गया है यानी कि जो पावर जूम दिया गया है वो उतना ज़्यादा स्मूथली जूम नहीं करता है जितना आपको यहाँ पे जो मैनुअल जूम वगैरह होता है वो आपको देखने को मिल जाता है। तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप मैनुअल जूम का यूज़ करें, यानी कि आप अगर लेंस से जूम करोगे तो वो काफ़ी ज़्यादा बेटर जो इमेज वगैरह होता है वो आपको देखने को मिलता है। अगर आप इन दोनों ही कैमरास की मदद से एक वीडियो वगैरह को रिकॉर्ड करना चाहते हो तो आपको एक गिम्बल ज़रूर से लेना चाहिए, क्योंकि इन दोनों ही कैमरास में अगर आप वीडियो को रिकॉर्ड करोगे तो वो काफ़ी ज़्यादा शेक होता है। लेकिन canon के अंदर दोस्तों आपको इमेज स्टेबलाइजर का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिससे होता क्या है कि जब भी आप कोई फोटो वगैरह को क्लिक करोगे तो वो उतना ज़्यादा शेक नहीं होगा। इन दोनों ही कैमरास के अंदर दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा एक्सीलेंट फोकसिंग देखने को मिलता है फोटो के अंदर और वीडियो के अंदर, लेकिन वीडियो के अंदर आपको सिर्फ फुल एचडी तक ही देखने को मिलता है, 4K पे आपको उतना बढ़िया फोकस जो है वो आपको देखने को नहीं मिलता है। sony के camera के अंदर दोस्तों आपको एक डी फोकस का बटन दिया गया है, जिसकी मदद से आप किसी भी चीज को आप उसका जो फोकस है उसको आप कम ज्यादा वगैरह कर पाओगे। दोस्तों Sony ZV E10 के अंदर आपको एक काफ़ी ज़्यादा कमाल का जो फीचर है वो आपको देखने को मिलता है, जो कि है दोस्तों प्रोडक्ट शोकेस मोड। अब इस इस मोड के अंदर होता यह है कि मान लीजिए आप किसी प्रोडक्ट वगैरह का review कर रहे हो तो यहाँ पे होता क्या है कि मान लीजिए आप अपने camera के अंदर यहाँ पे कुछ इस तरह से किसी प्रोडक्ट को शो करते हो तो आपका जो camera है अगर आप उस मोड को इनेबल कर रखा है तो उस चीज़ पे फोकस करेगा, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। क्योंकि यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो, अगर मैं ऐसा शो कर रहा हूँ मेरे camera के सामने तो ये जो camera है ये सिर्फ मुझे फोकस कर रहा है, क्योंकि ये जो camera है ये है दोस्तों canon का M fifty mark two. लेकिन यही चीज़ अगर आप sony ZV-E10 में यहाँ पे उस प्रोडक्ट शोकेस मोड को ऑन करके करोगे दोस्तों ऑटोमेटिकली जो भी आप प्रोडक्ट वहाँ पे शो करोगे उसके ऊपर ऑटोमेटिकली फोकस हो जाता है। इन दोनों ही कैमरास को दोस्तों कंटेंट क्रिएटर्स को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, क्योंकि इन दोनों ही कैमरास के अंदर आपको ऑडियो जैक का आपको फीचर देखने को मिल जाता है, जहां पे आप अपना जो माइक वगैरह है उसको आप कनेक्ट कर पाओगे। साथ ही साथ दोस्तों इन दोनों ही कैमरास के अंदर आपको फ्लिप स्क्रीन का भी फीचर देखने को मिल जाता है, जो कि काफी ज़्यादा यूजफुल होता है अगर आप अपना सेल्फ वीडियो बना रहे हो। दोस्तों एक फोटोग्राफर जो है वो sony ZV-E10 को कभी भी नहीं खरीदेगा, क्योंकि उसके अंदर जो व्यू फाइंडर है वो नहीं दिया गया है। लेकिन वो जो camera है वो सिर्फ और सिर्फ बनाया गया है कंटेंट क्रिएटर्स के लिए, जो लोग अपने camera के अंदर वीडियो वगैरह ही सिर्फ शूट करना चाहते हैं। लेकिन Canon M50 Mark II के अंदर आपको यहाँ पे व्यू फाइंडर भी देखने को मिलता है और साथ ही साथ इसके अंदर आपको सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं जो एक कंटेंट क्रिएटर को चाहिए होता है। दोस्तों अब फाइनली हम बात कर लेते हैं अपने कंक्लूजन की। ये जो दोनों ही camera है दोस्तों ये आपको 70,000 के आसपास देखने को मिल जाते हैं। वो भी आपको इन दोनों ही कैमरास में आपको किट लेंस के साथ अगर आप परचेस करते हो तो आपको sony ZV-E10 भी आपको 70,000 के आसपास मिलेगा और canon का जो M50 Mark II है वो भी आपको 70,000 के आसपास मिल जाएगा। अगर दोस्तों यहाँ पे मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन शेयर करूँ तो दोस्तों यहाँ पे मैं लेता canon का M50 Mark II जो कि मैंने लिया हुआ है, क्योंकि इसके अंदर मैं photography भी कर सकता हूँ और इसके अंदर मैं videography भी कर सकता हूँ। दोस्तों आप मेरे को कमेंट करके बताओ कि किस camera का जो comparison है वो आप यहाँ पे देखना चाहते हो, और साथ ही साथ दोस्तों अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने लिए एक परफेक्ट camera को आप कैसे चूज कर सकते हो। दोस्तों I will see you tomorrow.